नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? Beautiful सक्सेस स्टोरी लेकर के आई हूँ। ये है Self Love से जुड़ी हुई सक्सेस स्टोरी। इन्होंने अपने Partner को Manifest कर लिया है अपनी लाइफ में। ये लोग पिछले 6 महीने से बिल्कुल ही दूर थे, एकदम ही नो कॉन्टैक्ट था और 6 महीने ही इन्होंने Self Love को दिए, कुछ भी Manifest नहीं किया है, Partner आ गया है। चलो देखते हैं कि क्या है सक्सेस स्टोरी। हरे कृष्णा। मेरे Partner के मैनिफेस्टेशन की सक्सेस स्टोरी मैं आप सब लोगों के साथ, पूरी बटरफ्लाई फैमिली के साथ शेयर करना चाहती हूँ। मेरा 6 महीने पहले ही नो कॉन्टैक्ट शुरू हो गया था। मेरी तरफ से नहीं हुआ था, मेरे Partner की तरफ से हुआ था। शुरू में तो मैं एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रही थी, तब मैं एफर्मेशंस करती थी और फिर एफर्मेशंस में बहुत ज़्यादा रोना आता था और मेरा मन ऐसे विचलित हो जाता था कि मैं फिर और ज़्यादा बेचैन हो जाती थी। ओहो, क्या भारी भारी शब्द यूज़ कर रही हो डार्लिंग, वाह, I love you. बेचैन हो जाता था। फिर मैंने Self Love के आपके वीडियोस देखे और Self Love फॉलो करना शुरू किया। मैं रोज़ करती, मैं सिर्फ अपने आप से प्यार करती और ये सोचती कि कोई बात नहीं, सामने वाला गया है और मैं अब अपने साथ जुड़ने की कोशिश करती हूँ। और मैंने अपने आप से खूब प्यार किया, खूब ज़्यादा प्यार किया। इस बीच मैंने 7 केजीज वेट भी कम किया, जो कि अभी और भी करना है। मेरी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई, बाल अच्छे हो गए, जॉब लग गई, जॉब में भी मैं बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रही हूँ। मेरी सैलरी भी इंक्रीज़ करना मैंने सिर्फ 6 मंथ के अंदर ही Manifest भी कर लिया। अब इसके बाद में मैं और छोटी-छोटी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं Manifest करती रही। मैं अपने डाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हूँ, तो इस वजह से मेरा पेट भी बिल्कुल ठीक रहने लगा। जो मैंने मैनिफेस्टेशन में भी नहीं डाला था, वो भी सारी चीज़ें अपने आप ही अलाइन होने लगीं और मेरा मैनिफेस्टेशंस कंप्लीट होने लगे। अब मेरे माइंड में अपना ही ख्याल रहता था, Partner का तो कोई ख्याल भी नहीं आता था। अभी मेरे Partner का मैनिफेस्टेशन कंप्लीट हुआ है। उन्होंने मुझे ईमेल किया क्योंकि मेरे नंबर उनके पास में नहीं थे। वो तो ऐसे छोड़ करके चले गए थे कि नंबर वगैरह सब कुछ हटा दिया था, बट ईमेल था उनके पास। मैंने उनका ईमेल 10 दिन तक देखा ही नहीं क्योंकि मैं ईमेल पर गई ही नहीं। फिर उसके बाद एक दिन ऐसे ही सोचा कि चलो जीमेल जा कर के चेक करती हूँ, तो मैंने खोला तो उनका ईमेल आया था और उन्होंने कहा कि मुझे तुम्हारा नंबर दे दो, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा कि जो बात करनी है यहीं पर कर लो। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं बात करना चाहता हूँ, कॉल पर बात करना चाहता हूँ। फिर मैंने उनके काफ़ी ज़्यादा जिद करने के बाद में अपना नंबर दे दिया। वो बहुत ज़्यादा सॉरी फील कर रहे थे और मैंने जो एफर्मेशंस बोली थी कि हम दोनों एक दूसरे के साथ हैं और बहुत प्यार से रह रहे हैं, वैसी ही कुछ-कुछ बातें उन्होंने मुझसे करनी शुरू करी और उन्होंने यही कहा कि वो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और ये 6 मंथ्स में उनको और ज़्यादा अच्छे से रियलाइज़ हो गया है। पर मैंने उनसे कहा कि अभी रुक जाते हैं क्योंकि बड़ी मुश्किल से मैं उस टाइम से निकली हूँ, मुझे अपने लिए और अपने परिवार के लिए अभी बहुत कुछ करना है, इसलिए अभी रिलेशनशिप में जाने के पहले मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। उन्होंने कहा अगर पूरी ज़िंदगी भी लगेगी तो मैं तुम्हारा वेट कर लूँगा, लेकिन मैं तुम्हारे लिए हूँ और हमेशा रहूँगा। मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। ऐसी-ऐसी बहुत सारी प्यार भरी उन्होंने बातें करी। हमने करीब 3 घंटे कॉल पर बात करी और उन बात में सिर्फ वही बोले जा रहे थे। वो बहुत ज़्यादा सॉरी फील कर रहे थे और मुझसे बार-बार माफ़ी मांग रहे थे। मुझे लगा कि ये सब कुछ Self Love का कमाल है। और देखिए मैंने कभी कुछ भी ऐसा पोस्ट नहीं किया और जहाँ पर भी मैंने पोस्ट भी किया होगा, हम दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्शन में थे ही नहीं। उनको कुछ भी नहीं पता कि मेरी कैसी ग्रोथ हो गई है, मैं कहाँ तक पहुँच गई हूँ, मैं अब कैसी दिखने लगी हूँ। अब हम मिलने वाले हैं और मिलने के बाद का आपको मैं ज़रूर बताऊँगी। वो तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, लेकिन मैं बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं हूँ। Thank you. <laughs> ऐसा होता है नॉर्मली जब Partner के साथ मैनिफेस्टेशन कंप्लीट हो जाता है ना, तो हमारा इंटरेस्ट जो होता है ना, अगर हम Self Love जर्नी में हैं तो वो हमारी तरफ बहुत ज़्यादा बढ़ गया होता है और हमें बहुत फ़र्क नहीं पड़ता। हमें लगता है तुम आते तो भी ठीक था, नहीं आते तो भी ठीक था। आने के बाद में हम वो रिएक्ट कर नहीं पाते जो हम एकदम से ख़त्म हुई थी चीज़ें कर रहे थे, या हम जब Manifest कर रहे होते हैं तब कर रहे होते हैं। लेकिन जब हम Self Love में आ जाते हैं ना, तो एक तो बहुत तेज़ी से Manifest होता है, दूसरा हमारी एनर्जी, हमारी ग्रोथ, हमारे हर एरिया अपने आप ही ठीक होने स्टार्ट हो जाते हैं। और मैनिफेस्टेशन में भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। Self Love वाले अपने Partner को बहुत आसानी से वैसे भी Manifest कर लेते हैं, क्योंकि वो सेल्फ हीलिंग समझ जाते हैं, Self Love समझ जाते हैं, अपनी ऊर्जा का बढ़ना समझ जाते हैं और ईजिली Manifest भी हो जाता है। I am really very happy for you, congratulations. अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। Love you all, tata.